नमस्कार दोस्तों मैं निल कुमार आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल अपना सुल्तानपूर में आज मैं सुल्तानपूर से मात्र 15-20 किलो मीटर की दूरी पर आया हूँ तो यहाँ पे जो धान की रुपाई समय जो चल लए ये वो सबसे ज़्यादा तेज चल लए जितने भी हमारे किसान भाई हैं वो सारे लोग अपने खेतों में धान रोपने का काम कर रहे हैं तो यह देखिए टाक्तर से हमारे भाई साब बैठे हुए हैं इनसे बात करेंगे पूछेंगे कि इनकी जीवन्यापन जो है किस तरह से चलती है अभी तो यह बारिसकल से यहां पर सुल्टानपूर में चालू हुई है और इसी में साथ में चलते हैं भाई साब के साथ में बैया आजाए तो कैसे कैसे चल ला जीवन्यापन ठीक चल रहा है कह रुपाए घंटा चल ला आपका यह जोताई जो है है कितना भीगा सुड़ेते चार वीगा साधे तीन से चार वीगा आपका यह जोती रहते क्यों क्या नाम है धिमल कुमार तो आपी का यह हमाराएं की जोती रहते अच्छा कितनी देर चैक तो दो 22 हो गए बाइस मेट कितना जोता गया बाइस मेट में लभाग 14-15 विस्सा यह जो है आ रहे हैं तो लमसम है किलियर नहीं है अच्छा लमसम है तो भाईया अगले वर्स कितने गंटे में था वो बारस उसके पहले उसके पहले एक हजार था एक हजार जब डीजल महेंगा है क्या रुपए लीटर है डीजल इक च्भावय रुपए इक च्छा पैसा आको कितने देर चलता में गंटे में के लेटर 4-1.5 लीटर तो अब इदर से नाओं दे questa लिए नहीं हमाना को लगार नजने अच्छा बगल बकल लगा है आप तो धनग आपका भी है कि आपका-क्टर है यहां पर लोग दान लगा रहे हैं आगे कीचड भी बड़ा हुआ पानी बरस चुका है यहां पर देखेंगे जो है हमारे इधर चल रहे हैं सामने तो यहां पर कुछ महिला आएं और कुछ पुरुस जो है धान अपना रोपने का काम कर रहे हैं जो धान का खेत है उसके मालिक से मेरी बात होगी कैसे उनका जीवन्यापन है इस महेंगाई में एक तरब तो सरकार के बड़े-बड़े यह देखिए साथ से दो दो चार चेस साथ लोग फेत में हैं जो धान लगा रहे हैं यह हमारे साथ में चाची जी है चाची जी का नाम है सुल्तानपोर से जुड़ी रोजाना वीडियो देखने के लिए अपना सुल्तानपोर चैनले को सस्क्राइब करें अगर आपका हमारे लिए कोई सुजाऊ हो, तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईए धन्यवात